नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से मेरे यूट्यूब चैनल पर आप सबका स्वागत है। CUET PG के प्रिपरेशन के लिए, CPET के प्रिपरेशन के लिए, Cotton University के प्रिपरेशन के लिए, जामिया मिलिया इस्लामिया के प्रिपरेशन के लिए, CUET PG के अंतर्गत जितने भी विश्वविद्यालय आते हैं, जेएनयू हो गया, डीयू हो गया, बीएचयू हो गया, हैदराबाद यूनिवर्सिटी हो गया, डिब्रूगढ़ यूनिवर्सिटी का टेस्ट, सबके लिए CUET PG का जो बैच है 2024 के लिए लॉन्च हो रहा है। हमने 2023 में भी CUET PG का बैच कराया था, आप उसके डेमो क्लासेस को देख सकते हैं हमारे वेबसाइट पर जाकर, और आप इस बैच में इनरोल हो सकते हैं। प्राइस है थ्री थाउजेंड रुपीज़ और इस बैच की वैलिडिटी एक साल तक रहेगी। क्लासेस शुरू हो रही हैं एक सितंबर 2023 से, क्योंकि क्लासेस लंबी चलेंगी। पिछले बार मैंने जनवरी में क्लास शुरू किया था, मैं बीमार पड़ गया था पढ़ाते पढ़ाते, एक एक दिन तीन तीन घंटे का, चार चार घंटे का क्लास हो जा रहा था सिलेबस को कंप्लीट कराने में। इसीलिए रश को अवॉइड करने के लिए हम पहले से बैच शुरू कर रहे हैं। आप जाकर एडमिशन ले सकते हैं। मैं लिंक आपको दे दे रहा हूं अपने वेबसाइट का। अगर आपको कोई डाउट हो तो आप मुझसे व्हाट्सएप पे भी कांटेक्ट कर सकते हैं। आप वेबसाइट पर जाएंगे तो वहां से आपको व्हाट्सएप का लिंक मिल जाएगा। अब बात यह है कि आपको CUET PG के इस बैच में एडमिशन क्यों लेना चाहिए। सबसे पहली बात, बहुत अच्छा हमने 2023 में जो है परफॉर्म किया है CUET PG batch में। 2023 में जामिया मिलिया इस्लामिया के टॉप 10 में हमारे तीन स्टूडेंट हैं, रैंक 4, रैंक 5, रैंक 9। और CUET PG में इतना टफ पेपर होने के बावजूद भी बहुत अच्छे मार्क्स आए हैं हमारे स्टूडेंट्स के। और इस बार हम लोग और ज़्यादा देखेंगे पेपर में, और ज़्यादा हम लोग अपना कमांड बनाने की कोशिश करेंगे। मैं अपने बारे में बताऊं तो आप लोग तो सेमेस्टर 5 में हमसे पढ़ ही रहे हैं, सेमेस्टर 6 में भी मेरे ही यूट्यूब चैनल से पढ़िएगा। मे बी आप मुझे सेमेस्टर 3 से फॉलो कर रहे होंगे, मैं कैसा पढ़ाता हूँ आपको पता है। इसके बावजूद अपने बारे में बताना चाहता हूँ, मैं डीयू से पढ़ा हूँ, मैंने डीयूईटी का एग्ज़ाम क्रैक किया था, मेरा जेआरएफ क्वालिफाइड है। जेआरएफ क्वालिफाई करना अपने आप में बहुत बड़ी बात होती है। Ninety nine point nine, ninety nine point, six seven percentile है मेरा, ninety nine point six seven percentile के साथ। मैं ड्यूक यूनिवर्सिटी में इंस्ट्रक्टर हूँ, इंटरनेशनल भी बच्चों को पढ़ाता हूँ, एडुकेटर हूँ, पॉलिटिकल साइंस इंटरनेशनली भी पढ़ाता हूँ, प्लस मैं गेस्ट फैकल्टी। तो ये सब मेरे क्वालिफिकेशन है। प्लस मैं आपको CUET PG में एडमिशन क्यों लेना चाहिए? आपको CUET PG में एडमिशन लेना चाहिए तीन चार पर्पसेस के लिए। सबसे पहला, CUET PG के बैच में देखिए एग्जाम निकालना तो अलग बात है, आप सीखेंगे, आपको नॉलेज मिलेगा। आपने जो अपने तीन साल में कुछ नहीं सीखा ग्रेजुएशन में, मैं विश्वास दिला दूं आपको कि आप इस कोर्स में सीखने वाले हैं। जो आप ग्रेजुएशन में नहीं सीखे हैं और आगे भविष्य में कभी नहीं सीख पाइएगा, वो इस कोर्स में आप सीख कर जाइएगा। सबसे पहला बेनिफिट। दूसरा बेनिफिट, आपके सेमेस्टर 5 में आपको हेल्प मिलेगा, आपको डिटेल में सभी थिंकर्स को पढ़ने का मौका मिलेगा। तीसरा बेनिफिट, सेमेस्टर 6 में भी आपको पढ़ने का जो है मौका मिलेगा, सेमेस्टर सिक्स में भी हेल्प होगा। चौथा बेनिफिट, यूजीसी नेट जेआरएफ का एग्जाम देते हैं असिस्टेंट प्रोफेसर बनने के लिए, तो उसमें आपको ये CUET PG का बैच बहुत बढ़िया से हेल्प करेगा। बहुत सारे क्वेश्चन हमारे नोट्स से आएंगे, जैसे अभी Cotton University, Jamia Milia इस्लामिया के जितने भी क्वेश्चन हैं सब नोट्स से थे। उड़ीसा वाले भी जो एग्जामिनेशन हुए थे उसके भी जो क्वेश्चन है नोट्स से थे। CUET PG के भी क्वेश्चंस काफ़ी सारे नोट्स से थे। इस बार पेपर थोड़ा टफ था, फिर भी बहुत अच्छा हुआ है सारा कुछ। प्लस में अगर आप यूपीएससी पीएसआईआर का भी प्रिपरेशन करना चाहते हैं फ्यूचर में, तो देखिए आपका साठ हज़ार बर्बाद नहीं होगा। अगर आपको कुछ नहीं आता है और अगर आपने सुब्रा मैम के यहाँ एडमिशन ले लिया तो आपके साठ हज़ार बर्बाद हो जाएंगे, आप कुछ नहीं सीख पाइएगा, आपको पढ़ने का मन ही नहीं करेगा। तो यहाँ पे अगर आप ये कोर्स करते हैं तो सबसे पहले आप तीन हज़ार रुपये में अपने फाउंडेशन को मजबूत कर रहे हैं, अपने कॉन्सेप्ट को मजबूत बना रहे हैं। आपको मैं इस काबिल बना दूंगा कि आप पीएसआईआर को अगर आप खुद से भी पढ़िएगा तो आप अपने ऑप्शनल को कंप्लीट कर सकते हैं। तो ये कुछ फायदे हैं और सिलेक्शन तो हमारे बैच से हुए ही हैं और आगे भी होंगे। तो जब आप मुझसे सेमेस्टर फाइव पढ़ेंगे, सिक्स पढ़ेंगे, सेमेस्टर थ्री फोर में आप मेरे नोट्स से, मेरे लेक्चर से सक्सेसफुल हुए हैं अपने एग्जामिनेशंस में, अपने सेमेस्टर एग्जाम में, तो आपको मुझ पर विश्वास क्यों नहीं करना चाहिए कि मैं आपको CUET PG के परीक्षा में भी सफलता दिलाऊंगा। और मैंने काफ़ी स्टूडेंट को दिलाया भी है इस बार। तो इसीलिए आपको CUET PG के बैच में ऐड ज़रूर होना चाहिए। तीन हज़ार रुपये में जो आपको नॉलेज मिल रहा है उसकी तुलना नहीं की जा सकती, आप उसकी तुलना मत कीजिए। तो अगर आपको बैच में इनरोल करना है, अच्छा एक चीज़ और, एकदम बेसिक से पढ़ाया जाएगा। अगर आपका स्ट्रीम साइंस था या कोई और स्ट्रीम था, पॉलिटिकल साइंस नहीं था, फिर भी आपको कोर्स समझ में आएगा। ओके, क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट्स पूछते हैं कि मैंने अपना मास्टर अपना बैचलर्स किया है फिजिक्स में या केमिस्ट्री में, तो क्या मैं पॉलिटिकल साइंस में एडमिशन ले सकता हूँ जेएनयू में, डीयू में? तो बिल्कुल आप मास्टर्स पॉलिटिकल साइंस से कर सकते हैं। ये ज़रूरी नहीं कि आपका बैचलर पॉलिटिकल साइंस में ही हुआ हो तभी आप पॉलिटिकल साइंस में मास्टर्स कर सकते हैं। इनफैक्ट आपका अगर कोई भी बैचलर में कोर्स हो, मे बी हिस्ट्री हो, ज्योग्राफी हो, तो भी इकोनॉमिक्स हो, तो भी एमए पॉलिटिकल साइंस कर सकते हैं। फिजिक्स हो, केमिस्ट्री हो, मैथ्स ऑनर्स हो, फिर भी आप पॉलिटिकल साइंस कर सकते हैं। तो एक पहली क्लैरिटी ये मैं आपको देना चाहूँगा क्योंकि बहुत सारे डाउट्स आते हैं। ओके, तो आप अगर डेमो क्लास देखना चाहते हैं हमारे वेबसाइट पर जा सकते हैं, मैं लिंक आपको दे दे रहा हूँ और उसी लिंक पे आप देखिए डेमो क्लास पिछले साल के एक वीडियो ज़रूर देखिएगा, देखिएगा आपको कितना ज़्यादा नॉलेज मिलेगा। तो ये तीन हज़ार की तुलना जो आपको नॉलेज मिलेगा आप उससे नहीं कर सकते। और डीयू के काफ़ी सारे स्टूडेंट्स थे और असम के काफ़ी सारे और उड़ीसा के काफ़ी सारे स्टूडेंट्स थे हमारे बैच में पिछले साल, लगभग 170 के आसपास में स्टूडेंट्स थे पिछले साल। अभी भी बहुत सारे एडमिशन्स आ चुके हैं, तो आपको मैं देखता हूँ उसी बैच में। बहुत बहुत धन्यवाद, आप सबका दिन शुभ हो, इसी तरह से पढ़ते रहिए और अपना ख्याल रखिए।